Hello and welcome to foodfight. आज मैं फिर आपके लिए लेकर आई हूँ एक नई डिज़ाइन paper flower की, जो कि आप सजा सकते हैं इस Diwali अपने घर में, किसी भी फ्लावर वाज में, या फिर कि ऐसे ही आप इनको रख के भी बहुत सुंदर लगते हैं। ये किसी भी खाली बॉल में रख दें या कहीं पे भी आप इनको लगा सकते हैं। तो ये बहुत इजी है बनाना। थोड़ी सी मेरी वॉइस आपको अलग लग सकती है, मुझे एक्चुअली कोल्ड हुआ है तो थोड़ा सा उसके लिए मुझे माफ़ करना। आ, तो इसके लिए मैंने लिए हैं दो स्ट्रिप, देखिए मैंने काटी हैं, एक चार सेंटीमीटर की चौड़ाई पे है, एक एक सेंटीमीटर की चौड़ाई पे है, क्योंकि जो भी मतलब आपको कलर के फ्लावर बनाने हैं ना, वो चार सेंटीमीटर का ले ले। और ये ज़रूरी नहीं है कि इतना ही बड़ा बनाएं, आपको जिस साइज़ का फ्लावर बनाना है उस अकॉर्डिंग आप इसको काट सकते हैं। दो सेंटीमीटर का भी कर सकते हैं, चार सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर, मतलब जितना बड़ा आपको फ्लावर बनाना है उतनी चौड़ाई आप काट लें। और एक सेंटीमीटर की मैं इस पर इस तरीके से लाइन मैंने लगा दी है, क्योंकि यहाँ तक मुझे इसमें कट लगाने हैं, मतलब मुझे इसकी पत्तियाँ बनानी है फूल की। तो ये बहुत ही इजी है, लाइक पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाता है और आपको खुद यकीन नहीं आएगा कि आप इतना इजी होता है फ्लावर्स बनाना, फिर भी हम मार्केट में इतने सारे पैसे खर्च करते हैं फूलों पे। I mean I know paper flowers हैं, शायद छः सात महीने में चेंज करने पड़े, बट कोई नहीं, इतना ज़्यादा कॉस्ट बिल्कुल नहीं आता है। मतलब दो रुपए की एक ये शीट आती है, उस दो रुपए की शीट में आपके सात आठ फ्लावर्स बनकर तैयार हो जाते हैं। और दस रुपये में तो आप सोच सकते हैं आप पूरा बुके बना सकते हैं। <laughs> तो जहाँ आप दो सौ ढाई सौ खर्च करते हो एक बुके पे, आपका दस रुपये में बन जाता है। तो वो इतना इजी होता है। तो छः महीने भी चला तो क्या है, छः महीने बाद कुछ नई डिज़ाइन के फ्लावर्स आप बना लीजिए। तो ये देखिए छोटी-छोटी पत्तियाँ मैंने इसमें काटी हैं, इसी तरीके से आप इसको काटते जाएं और पत्तियों को आप अलग-अलग करते जाएं। बिल्कुल ये चीज़ ध्यान में रखना कि कैंची में जो बाकी पत्तियां हैं वो ना आ जाए, तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए सारी पत्तियां हम काट लेंगे। तो ये लीजिए, अब जब इसको ओपन करेंगे ना हम, तो ये जो फोल्डिंग पे जो है उसको भी हम दो हिस्सों में काट देंगे इस तरीके से, क्योंकि वो एक पत्ती चौड़ी रह जाएगी वरना। तो इस तरीके से इसको भी काट देंगे हम। और ये लीजिए हमारे ये वाली स्ट्रिप बिल्कुल तैयार है। ये वाली पट्टी पे हमने सारे पत्तियां बना ली। अब जो फूल के अंदर एक होता है ना, तो उसमें उसको बनाने के लिए हम ये वाइट वाली पत्ती यूज़ कर रहे हैं। आप चाहें तो कोई भी मतलब कलर इसमें दे सकते हैं, मैंने वाइट पिंक के साथ चूज़ करा है। आप चाहें तो ग्रीन, रेड, कोई भी अपने हिसाब से कोई कलर दे सकते हैं। और इसको मैंने ग्लू की हेल्प से यहाँ पे चिपका दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको क्विल करना है हमें, मतलब फोल्ड करते हुए लाना है। तो उसके लिए मेरे पास वो क्विल वाली मशीन नहीं है, <laughs> तो मैंने क्या किया, एक ईयरबड को लिया और इसका ऊपरी हिस्सा मैंने काट दिया। और इसकी जो ये पाइप है इसको दो हिस्सों में इस तरीके से मैंने काट लिया है कैंची से। और अब मैं क्या करूँगी, इसको वाइट वाले को इसमें ऐसे फंसा के और फोल्ड करते हुए लाऊँगी, मतलब क्विल करते हुए लाऊँगी इस तरीके से। तो ये बहुत ही आसानी से हो जाता है। तो बस पूरे फूल को मतलब एंड तक हमें इसी तरीके से, और एक चीज़ याद रखना है, इसको ऐसे टाइटली करते हुए लाना है, बिल्कुल भी आप ढीले ढाले से ना करें इसको, <laughs> एकदम टाइट करें ताकि आपका फूल जो है वो अच्छे से निकल के आए। अदरवाइज़ ये अगर आप <clears throat> ढंग से फोल्ड नहीं करोगे ना तो वो बीच में ही उतना मतलब अच्छा ग्रेस नहीं आ पाएगा, उतना सुंदर नहीं बनेगा आपका फूल। तो इस तरीके से इसको टाइट टाइट फोल्ड करते हुए लाना है। तो फ्रेंड्स डिज़ाइंस बहुत हैं paper flowers की। ये मेरी सेकंड paper flower की डिज़ाइन है और Diwali तक I don't know मैं कितना, कितने डिज़ाइन आपके साथ शेयर कर सकूँ, बट मेरी कोशिश यही रहेगी कि जितना ज़्यादा हो सके उतने ज़्यादा मैं आपके साथ शेयर कर सकूँ। एक तो ये क्योंकि ये बहुत इजी है बनाना और इसका <laughs> वीडियो भी बहुत <laughs> जल्दी से बन जाता है, तो वो चीज़ भी हमें देखनी पड़ती है कि कितना टाइम निकाल पाऊँ मैं इसके लिए, क्योंकि अभी Diwali की सफाइयाँ शुरू हो गई हैं तो थोड़ा सा टाइम उसमें चला जाता है, तो इतना टाइम नहीं मिल पाता है कि मैं उसको कर पाऊँ, कोई भी क्राफ्ट कर पाऊँ। I know मैंने चैलेंज लिया था, बट मैं उसको पूरा, जैसे कि मैंने बोला कि मैंने पूरा पता नहीं मैं कर पाऊँगी कि नहीं कर पाऊँगी, क्योंकि अभी Diwali की सफाई में और भी ज़्यादा टाइम जाने वाला है। तो थोड़ा-थोड़ा मतलब जितना टाइम मिलेगा, छोटी-छोटी चीज़ें diy जो मैं अपने घर के लिए कर रही हूँ या करने वाली हूँ, वो सारी मैं आपके साथ शेयर तो ज़रूर करूँगी। तो 50 मुझे नहीं पता मैं पहुँच पाऊँगी कि नहीं, बट जितना भी पहुँच पाऊँ वो आपके साथ शेयर ज़रूर करूँगी। तो ये देखिए इसका एंड क्या करेंगे, हम इस तरीके से चिपका देंगे और ये बहुत ही सुंदर निकल कर आएगा, देखना अभी। तो अब हम इसकी जो ये ईयरबड है वो निकाल देंगे। हल्के हाथ से आपको निकालनी है। ये देखिए ये वाइट वाली पट्टी इसके साथ आ रही है, तो इसको हल्का सा आप इस तरीके से धक्का मारते हुए निकाल लें और इसके अंदर डाल देंगे। ये लीजिए, अब हम सारी पत्तियों को इस तरीके से खोल लेंगे। तो पत्तियों को खोलने के बाद आपको पता चलेगा कि ये फूल कितना सुंदर है। आई I mean mean, बहुत सुंदर है, <laughs> बहुत सुंदर डिज़ाइन बनी है इसकी। तो आप ज़रूर इसको ट्राई करें। मेरे जो पहला मैंने फ्लावर डिज़ाइन आपके साथ शेयर किया था उसका भी मैं एक और मतलब diy बनाया है मैंने उसका भी, तो वो उस भी मैं आपके साथ जल्दी ही शेयर करूँगी। उसके जो मैंने फूल बनाए थे उनका एक बुके बनाया है, तो वो भी मेरी अपकमिंग वीडियोस में एक है। तो ये लीजिए इस तरीके इस तरीके से हम इसको खोल देंगे फूल को, तो ये बहुत ही सुंदर निकल कर आएगा, देखना अभी।
तो फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई करें ऐसा। देखिए ये कितना सुंदर लग रहा है ना, मतलब ऐसे ही ये तो मैंने पिंक बनाया है, ऑरेंज बनाया है, रेड बनाया है, एक पर्पल बनाया है, वाइन कलर का बनाया है, मतलब खूब सारे फ्लावर्स बनाए हैं मैंने और सारे ही बहुत सुंदर लग रहे हैं। तो ज़रूर ट्राई करना इनको और मुझे बताना कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा। देखिए ऑरेंज वाला और भी अच्छा लग रहा है, रेड वाला उससे भी ज़्यादा अच्छा लगता है। मतलब जितने ब्राइट कलर्स आप यूज़ करोगे ना उतने ही ज़्यादा ये निकल कर आते हैं, ब्राइट कलर्स यूज़ करना इसके लिए। और जो अंदर हमने पट्टी डाली है वो भी थोड़ा मैच होते हुए डालना। तो आप मुझे ज़रूर बताना आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you for watching my video.